shrikrishna krishnacharitra मानस एपिसोड बारह, अदिति कश्यप कथा एवं कृष्ण की लीलाएँ। मंगल मूर्ति कृष्ण मुरारी, सकल त्रास के मेटन हारी। बरनऊ कृष्ण बरनऊ कृष्ण चरित में गाथा, धर पुनि पुनि हरि चरणन माथा। त्रासन हरन मंगल करन ये कथा है प्रभु श्याम की। अवतरे दो भ्रात द्वापर त्रिभुवन पति बलराम की। असुर मारक संत तारक अमिय सम प्रभु नाम की। बहती है जहाँ पर पैसरित गौ कुल के अनुपम धाम की। भगवान श्री कृष्ण कल्याण की मूर्ति हैं और सभी दुखों को दूर करने वाले हैं। मैं उनका चरित्र का गुणगान करने से पूर्व उनके चरणों में बार-बार अपना मस्तक नवाता हूँ, क्योंकि दुखों को दूर करने वाली और कल्याण करने वाली ये कथा प्रभु श्याम की है। दोनों भाई त्रिभुवनपति कृष्ण और बलराम द्वापर में अवतरित हुए थे। ये इन्होंने पृथ्वी को सुख दिया, असुरों का अंत किया, सज्जनों का भला किया, कल्याण किया। इसलिए अमृत के समान ये प्रभु श्री कृष्ण की कथा है और उस स्थान की है जहाँ पर दूध दही की नदियाँ बहती हैं और उसको गोकुल यानी गऊ का परिवार कहा जाता है। अनुपम धाम है, उसकी कोई उपमा नहीं है विश्व में। यमुना का चांदी जैसा जल बहता हुआ, कदम के वृक्ष सुंदर शोभामान, जंगल की सीनरी, नज़ारे और प्राकृतिक सुषमा बहुत ही सुंदर है। श्री कृष्ण ने नंद यशोदा को बाल सुख क्यों दिया, इस गूढ़ रहस्य का पूर्ण वृत्तांत हम इस कथा में करते हैं और उनकी बाल क्रीड़ाओं का भी वर्णन करते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें, उन्हें भी दिखाएं।
कश्यप ऋषि की पत्नी का नाम अदिति था और कश्यप ऋषि प्राय वन में रहकर ईश्वर की तपस्या किया करते थे। एक बार उन्होंने भगवान को देखना चाहा और अपने गोद में देखना चाहा। इस जिज्ञासा से उन्होंने भगवान विष्णु का कठोर और निराहार तप किया। क्यों? कि वो प्रभु से साक्षात्कार चाहते थे। तो अदिति कश्यप दो मिल निराहार तप कीन, अत प्रचंड के कारणे हुए ब्रह्म में लीन। जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम शंकर हरिओम जय जय बलराम। और वन में रह कर के अदिति कश्यप ने निराहार व्रत रखा और भगवान विष्णु का तप किया और इतना प्रचंड तप किया कि ब्रह्म में लीन हो गए। यानी कि वो न मरे ही रहे न जिंदा ही रहे, एक तरह से बेहोशी की हालत में चले गए। ऋषि दंपति यति कीन तप निष्ठा प्रभु में लाए कर, निरखी अमित श्रद्धा हरि हुए मुदित मन हर साय कर। प्रिय भक्त कहो निज भावना, क्यों त्रास अति तुम पाए कर। मन लाल सा प्रभु बाल सुख, दीने प्रभु समझाए कर। जब कठोर तप किया और वो ब्रह्म तक में लीन हो गए तो भगवान विष्णु का हृदय पिघल गया। उन्होंने उन्हें साक्षात दर्शन दिया और कहा, भक्तों तुम इतना कष्ट क्यों भोग रहे हो, आखिर तुम्हारे मन में क्या है? तो अपने मन की लालसा अदिति कश्यप ने बताई कि प्रभु हम तुम्हारा बाल सुख चाहते हैं, यानी कि हमारे गृह में आप अवतरित हों और कम से कम सोलह वर्ष तक हमें पालने का आपका बाल सुख मिले। वरदीना त्रेता युग माही, बाल रूप रहूं आप की छाही। वरदीना त्रेता युग माही, बाल रूप रहूं आप की छाही। आपन सदा त्रास सहा त्रासत भारी, राम रूप मम पितो महतारी।
और जाओ, मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि बालकपन मैं तुम्हारी गोद में काटूंगा और मैं राम का रूप लूँगा और तुम मेरे पिता महतारी बनोगे, अर्थात तुम दशरथ और कौशल्या का जन्म लोगे। सत्य बचन और सत्य सनेहू, रहे पुत्र से महती रेहू। और मेरे वचन सत्य होंगे और आप मुझे पुत्र रूप में बहुत ही प्यार करेंगे। दशरथ कौशल्या तन धारी, राम रूप में उदित त्रिपुरारी। तो उधर तो अदिति कश्यप ने दशरथ कौशल्या का जन्म लिया और उधर भगवान विष्णु उनके यहाँ राम रूप में अवतरित हुए। मिला बाल सुख जो वर दीना, कौशिक मुनि वो सुख हर लीना। बाल सुख तो आशीर्वचन के मुताबिक मिला, परंतु ऋषि विश्वामित्र राम लक्ष्मण को थोड़ी उम्र में ही, जब दस बारह वर्ष के ही थे, तभी वो अपने यज्ञ की रक्षा के लिए जंगल में ले गए, वनों में ले गए और वो बाल सुख कम मिला। तो उससे वो जो अदिति कश्यप की आत्मा कौशल्या और दशरथ में थी, वो संतुष्ट नहीं हुई और उन्होंने पुनः दोबारा फिर से तप किया और पुनः दोबारा फिर तप कीना, पुनः वर बाल सुख का ही लीना। और फिर दोबारा उन्होंने विष्णु भगवान का तप किया और कहा, प्रभु वो तो सुख छीन लिया, आप दोबारा हमारी गोद में आओ, ये वरदान हमें दो। तब विष्णु कान रूप का धारी, तब विष्णु कान रूप को धारी, नंद यशोदा जन्मे महतारी। तो दशरथ और कौशल्या ने नंद और यशोदा के रूप में जन्म लिया और भगवान विष्णु ने कृष्ण, श्री कृष्ण यानी कान्हा के रूप में उनके घर में अवतरित हुए। वर की आन तह प्रभु वहाँ आए, नंद यशोदा सुख दिखलाए। और इस प्रकार वर की आन के कारण ही देवकी और वसुदेव के यहाँ से जेल से वो चले आए थे, क्योंकि उन्हें बाल सुख नंद यशोदा को देना था।
अव्यय और अजन्म प्रभो। अव्यय जिसका व्यय न हो, यानी कि जो कभी समाप्त न हो और जिसका कभी जन्म न हो, वो प्रभु अजन्मा होता है। अव्यय और अजन्म प्रभु ज्योतिर्मयी विनोद, और तेज पुंज के साथ विनोद यानी आनंद का भी खजाना हो। अव्यय और अजन्म प्रभु ज्योतिर्मयी विनोद, पराशक्ति अब भक्ति बन, मात यशोदाई गोद जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम। शंकर हरिओम जय जय घनश्याम। और वो पराशक्ति अब भक्ति का रूप लेकर के, वरदान के मुताबिक भक्ति का रूप लेकर के यशोदा माता की गोद में, यानी कि भगवान श्री कृष्ण यशोदा माँ की गोद में खेल रहे हैं। माता यशोदा अंक में वर कारणे सर्व सुख दिया, सोलह बरस तक बाल क्रीड़ा मैं प्रभु हर्षित किया। प्रभु आन राखी वरदान की, प्रभु आन राखी वरदान की और मान यशोदानंद किया। भक्ति की महिमा कारणे प्रभु पुनः ही अवतरण लिया। और भगवान विष्णु ने भक्ति के लिए ही, अपने भक्तों को प्रसन्न रखने के लिए ही नंद यशोदा के यहाँ अवतरण किया, यानी वहाँ पहुँच गए उनकी गोद में और सोलह वर्ष तक रहे भी। कलातीत प्रभु कला कराही, मात यशोदा पुनः भरमाही। कार्तिक मुनियों की तिथि आई, पूर्ण कला संग शशि नियराई। और भगवान कृष्ण माता यशोदा को बाल सुख दे रहे हैं, क्रीड़ाएं करते रहते हैं नित्य। कुछ समय बाद कार्तिक की पूर्णिमा की तिथि आई तो चंद्रमा सोलह कलाओं के साथ आकाश में दिखने लगा। श्री कृष्ण एक टक पहले चंद्रमा की ओर देखते हैं। दे बाल सुख को विरामा, करें बाल हट वो घनश्यामा।
और कृष्ण बाल हट करते हैं, क्या कहते हैं? माँ अभिलाषा चंद खिलौना, लखे व्योम को श्याम सलोना। माता मेरी इच्छा है कि मैं चंद्रमा का खिलौना ही लूँगा, ऐसे ही लूँगा जो मुझे आकाश में चमक रहा है। उसकी ओर बार बार देखते हैं और कहते हैं, माता मैया मैं तो चंद खिलौना ही ले ही, चंद खिलौना माता ले ही, बिना लिए पै को नहीं पे ही। हे माता मैं चंद्रमा का ही खिलौना लूँगा और बिना लिए मैं दूध भी नहीं पीऊँगा। प्रिय सुत तुमने क्या हठ ठानी, नरक नहीं कर पाऊँ तिहार मनमानी। हे प्रिय पुत्र तुमने ये क्या जिद पकड़ी है, मैं तो तुम्हारी मनमानी नहीं कर सकती क्योंकि चंद्रमा तो बहुत दूर है, आ ही नहीं सकता मेरे हाथ में। हम्म तो श्री कृष्ण कहते हैं कि बिन लिए तेरे अंक नाऊं, नहीं दध भात कलेवा खाऊं, तेरे ग्रह को भी विसरावा, बिना बिना नहीं बिना खिलौना यहाँ नहीं आवा। यानी कि बिना चंद खिलौने के मैं तुम्हारा घर भी छोड़ दूंगा, दधी दूध छोड़ दूंगा और मैं यहाँ रहूंगा भी नहीं। राज त्रिया हठ बाल हठ, राजहठ यानी राजा की जिद, त्रिया हठ यानी स्त्री की जिद, और बाल हठ बच्चे की जिद। राज त्रिया हठ बाल हठ, ये त्रय होए प्रचंड। समुझा रही मातेश्वरी, कान्ह हुए बरबंड। जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय बलराम। राजहठ यानी राजा जो जिद कर ले वो करके छोड़ता है, तो शक्ति होती है राजा के अंदर, और स्त्री के अंदर भी शक्ति होती है, वो भी अपनी जिद पूरी कर लेती है। बच्चा भी अपनी जिद पूरी करा के ही मानता है। ये तीनों प्रचंड हठ मानी गई हैं। माता समझा रही हैं, लेकिन कृष्ण और ज़्यादा बरबंड हो रहे हैं, यानी कि और जिद पकड़ रहे हैं, उद्दंड हो रहे हैं, मान नहीं रहे हैं माता का कहना। तो माता को गुस्सा भी आ रहा है। तो सम, संभव नहीं जो मात को, वो हठ खनैया ठानही, बहलाती माँ प्रतिबिंब से उसको न कान्हा मानही।
सम्मुख माता के विविध विधि बहुमन के भ्रम को मानही। गजबाज गजबाज ब्रश और धेनु को माता नहीं कछु मानही। माता को भ्रम पैदा कर रहे हैं और माता बार बार समझा रही है, परंतु श्री कृष्ण नहीं मान रहे हैं और कह रहे हैं, माता ये भी कह रही है, बेटा मैं तुझे हाथी ला दूंगी। कि नहीं माँ, मुझे हाथी नहीं चाहिए। मैं तुझे घोड़ा ला दूंगी। नहीं चाहिए मुझे घोड़ा। बैल ला दूंगी, गाय ला दूंगी। माता मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो चंद्रमा ही चाहिए। हठ प्रचंड कान जब छाई, यशोदा ने नीर भर लाई। जब कान्हा की प्रचंड हट देखी तो यशोदा माता, यशोदा माता की आंखों में आंसू आ गए। द्रग बिलोक ममता उमड़ाई, आंसू पोंछ अंक चढ़ जाई। अब जब श्री कृष्ण ने देखा कि माता रो रही है, आंखों में आंसू हैं और माता की ममता उमड़ रही है, तो आंसू पहुंच करके माता के और श्री कृष्ण माता यशोदा की गोद में चढ़ गए। हुई मुदित मन भूली ग्लानी, आंचल में यशोदा आंचल ले यशोदा हरसानी। ले बलैया सुध विश्रामे, दुर्लभ दुर्लभ सुख नंद भामिनी पामे। और माता सब कुछ भूल गई। जैसे ही कृष्ण गोद में चढ़े, उन्हें आंचल से ढक लिया और खुशी हो गई। बार बार बलैयाँ लेती हैं, मुख चूमती हैं और कभी शुद्ध बिसरा देती हैं, भूल जाती हैं। अर्थात दुर्लभ सुख जिसको ऋषि मुनि भी तरसते हैं, वो माता यशोदा पा रही हैं। सुर नर मुनि जिन दर्श को तरसे, वो सुख पा नंद भामिन हर से। जिस सुख को पाने के लिए ऋषि मुनि हजारों वर्ष तपस्या करते हैं और फिर भी दर्शन नहीं होते, उन भगवान को साक्षात अपनी गोद में देख करके नंद की पत्नी यशोदा बहुत ही खुश हो रही हैं। लीला को जस नंद ही देखा, लीला को जस नंद ही देखा, मन प्रफुल्ल और हृदय विशेषा। जैसे ही इस लीला को नंद बाबा ने देखा, उनका भी मन बहुत ही प्रफुल्ल हुआ और हृदय में हर्ष भी हुआ। ठुमुक ठुमुक मन मोहित करें, किलकत जब धरणी पग धरही। लखे नंद कौतुक ही अनूपा, ठगित हुए वृंदावन भूपा।
और जब ठुमक ठुमक करके श्री कृष्ण चलते हैं और धरनी पर पैग रखते हैं, पैर में पैजनिया है वो बजती है, तो ऐसे कौतुकों को देख करके नंद बाबा जो ब्रज के राजा थे वो ठगे के ठगे रह गए। दे मात को बाल सुखो, दे मातु को बाल सुखो, नित नूतन ही उपाध। जस जस बाढ़े उम्र प्रभु, तस तस सुख ही अगाध। जगत पत कृष्ण चंद्र पद जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय बलराम। अनुपम ही भक्ति प्रीतवस, जिसकी कोई उपमा नहीं हो सकती, इस प्रकार की भक्ति प्रेम विभोर होकर के श्री कृष्ण प्रदर्शित कर रहे हैं। अनुपम ही भक्ति प्रीतवस, ममता का मोल चुका रहे। जो वर दिया प्रभु बाल सुख, निष्ठा से उसे निभा रहे। परम प्रमुदित पितु मात लख, परम प्रमुदित पितु मात लख, हर्षित तरंगे ला रहे। ब्रज भूमि पावन कृष्ण से आनंद मोद लुटा रहे। और भगवान अपने भक्तों को यानी माता यशोदा और नंद बाबा को परम सुख दे रहे हैं, बाल सुख दे रहे हैं, निष्ठा से उसको निभा रहे हैं और चिढ़ाते भी हैं, हर्षित तरंगें भी लाते हैं। इस प्रकार ब्रजभूमि में पूरा आनंद मोद श्री कृष्ण लुटा रहे हैं। और अब श्री कृष्ण की उम्र आठ दस वर्ष हो चुकी है। नित्य नए कौतुक उन्हें करने हैं। माता यशोदा को वो प्रसन्न भी करते हैं और माता से हट भी करते हैं और कभी-कभी ऊल जलूल हट करते हैं। अभी दो चार छः दिन ही बीते थे, चंद खिलौना की जिद की थी, माता से फिर एक नई फरमाइश कर दी। यद्यपि श्री कृष्ण अबोध हैं, वो विवाह का अर्थ भी नहीं जानते, क्या होता है विवाह, क्या प्यार होता है, क्या विवाह होता है, क्या कुछ होता है, कुछ नहीं जानते। आठ दस वर्ष उम्र मुश्किल से है, परंतु उन्हें तो ऐसी जिद करनी है और ऊट पटांग जिद करनी है। क्या जिद कर बैठे चार छः दिन बाद कि माता मेरी राधिका से शादी करा दो, ब्याह करा दो, नहीं तो मैं न तुम्हारी गाय चराऊं न तुम्हारे घर आऊं, और परेशान पैदा माता को कर दी पुनः। तो माता समझा रही है, बेटा अभी तेरी उम्र थोड़ी है, जब तेरी उम्र होगी तो हम शादी भी करेंगे। तो श्री कृष्ण और माता का क्या संवाद होता है कि राधिका गोरी से बिरज की छोरी से, और मैया कराए दे मेरो ब्याह। अरे बंधन ये प्यार का राधिका गोरी से, बिरज की छोरी से, मैया कराए दे मेरा ब्याह। तो माता कहती हैं <clears throat> कि उम्र तेरी छोटी है, नजर तेरी खोटी है, कैसे करा दूं तेरो ब्याह। उम्र तेरी छोटी है, नजर तेरी खोटी है, कैसे करा दूं तेरो ब्याह। तो कृष्ण जी क्या कहते हैं कि जो नहीं ब्याह कराए तो तेरी गैया ना ही चराओ, जो नहीं ब्याह कराए तो तेरी गैया ना ही चराओ। और आज के बाद मेरी मैया तेरी देहरी पे नहीं आओ, आज के बाद मेरी मैया तेरी देहरी पे नहीं आऊं। आएगा रे मजा, वो मजा अब जीत हार का, राधिका गोरी से, बिरज की छोरी से, मैया कराए दे मेरो ब्याह। और माता यशोदा को एक प्रलोभन भी देते हैं कि चंदन की चौकी पे और मैया तुझको बैठाऊं, चंदन की चौकी पे मैया तुझको बैठाऊं, अपनी राधा से मैं मैया चरण तेरे दबवाऊं, भोजन में बनवाऊंगा बनवाऊंगा और छप्पन प्रकार के राधिका गोरी से, बिरज की छोरी से, मैया कराए दे मेरो ब्याह। और छोटी सी दुल्हनिया जब अंगना में डोलेगी, हाँ छोटी सी दुल्हनिया जब अंगना में डोलेगी, तेरे सामने मैया वो घुंघटा न खोलेगी, तेरे सामने मैया वो घुंघटा न खोलेगी। दाऊ से जा कहो जा कहो और बैठेंगे द्वार पे राधिका गोरी से, बिरज की छोरी से, मैया कराए दे मेरो ब्याह। तो सुन बातें कान्हा की, मैया बैठी मुस्काए। सुन बातें कान्हा की और माता बैठी मुस्काए। लेके बलैया मैया सीने से लियो लगाए। लेके बलैया मैया ने सीने से लिए लगाए। नजर कहीं लग जाए ना, लग जाए ना, मेरे लाल को राधिका गोरी से, बिरज की छोरी से, और मैया कराए दे मेरो ब्याह। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय।